ओम श्री कृष्ण पर्मत मने नमा राम माता पिता नी आग्णा महमेशन हैता भरत ने भले राज्य मणे पर मने तू वनवास केम आपे छे केम रामे कई कई ने पूछू नथी उटतू कई कई ने कहूं के मा तारो मारा तर पक्षपात छे भरत करता तारो प्रेम मारा महा विशेस छे रुषीमुनियों नो मने सक्संग प्रापत थाई ते थी ते मने वनवास हाप्यो छे जो मारा कल्यान मते वनवा मोखलो छो आपने याद ए राखवानू छे के दरेक वस्तु जे प्राप्त थाई छे एने आपने एक कई रिते जोई ये छी ए एम केवाई छे के मातापिताना आशिर्वाद विना कोई सुखी थयू नथी याने थशे पन नई मातापितानी सेवा करतना संकोच थाई एव भनतर कामनू नथी मातापितानी सेवा, देशमा प्रिती औने प्रभुमा विश्वास राखतां सिक्वाडे एवु बनतर कामनू छे शास्त्र मा तो लख्यू छे कि जे मा मातापिता मरण पाम्या होई ते 24 कल्लाक मा एक वार मातापिताने याद करी तेने वंदन करे राम जी मान सर्व सद्गुणू एकत्र थया छे एक वानि, एक वचनी, एक पत्निव्रत धारी श्री राम छे राम चंद्रजी एक पत्निव्रत पाले छे वडिलोनू जितलू सारू अनू कर लिया लाग्यू तेतलू जीवन मा तेम्ले उतारिऊ राम जी ये दश्रतनु बद्दू राख्यू पंटेमनी एक वस्तु न राख्यू तेनु बहू पत्नि व्रक्त राख्यू न थी राम जी ये कईू न थी के मारा पिताय भूल करी छे परन्तु विवेक थी ते भूल ओते सुधारी लिदी छे राम राज्यमा प्रभुय काईदो सुधार्यो एक पूरुष एकज पत्नी करी शके जेनु मन एक स्त्रीमा छे ते एक पत्नी व्रक्त धारी पूरुष साधू छे पुरुष एकज त्रीमा काम भाव राखे औने धर्मानों कुल काम भोगवे तो टे गुरुहस्त होवा चत्ना ब्रह्मचारी छे काम ने व्यापक थवा न गईये तेने एक जग्याए संकुचित करिये औने आ माटे इच लगना छे वेद भगवाने तेथी याकना करी छे यानी अस्माकम सुचरितानी तानी त्वया उपास यानी नो इत्तरानी चार वेद छ शास्त्रनू अध्यान पूरु थयू शिष्य घर जवा निकलो छे विद्या समापन करीने शिष्य गुरुजीनी रजा मागे छे त्यारे गुरु शिष्यने छिल्लो उबदे साते छे एमा आज वात थेवामा आवी छे तारा माता पिताने प्रभू मांजे तारे आंगने कोई विखारी आवे तो तेने प्रभू समान मांजे अही मारी अनेक भूलो तने देखानी हशे पन मारी भूलो नू मारा दोश नू के मारा पाप नू अनुकरण तारे करवानू नथी अमारा जे सदगुणों छे तेनुज तारे अनुकरण करवानू छे विजा कशानू नहीं गुरु जे करे ते करवानू नथी गुरु जे कहे ते करवानू छे तेनी आगनानू पालन करवानू छे आउँ शास्त्रग्नान छे वालमी की रामायनना सुंदर कांड मा कथा आवी छे हनुमान जी सिता जी ने मलवा अशोक वन मा आगया छे सिता जी ने हनुमान जी कहे छे मां हुँ झाओं छूँ सिता जी कहे तुम आवयोते सारू थेऊ 15 गया पचिया राक्ष सियो मने बहुत रासाथ छे मानी आखमा आशो आगया छे हनुमान जी कहे तमे आगना आपो तो तमने राम जी पासे आजे लई जाओं तमे मरा खब्रे बिराज्यो हूं राम दूत छूँ मने कोई मारी शके नहीं तमारो सेवक तमने राम दर्शन कराव शेमान सिता जी त्यार ना पाड़ी छे तू मारो दिकरो छे तू बाल भ्रह्म चारी छे पवित्र छे पन तू पुरुष अने हूं स्त्री छो मारा माटे परपूरुष्णो स्पर्ष वर्ज्य चे परपूरुष्णे स्पर्ष करवाती स्त्रीना पाती ब्रत्यनो भंग थाई चे जगटने स्त्री धर्मनो आदर्ष बतावाज तोमारो जन्म थायो चे मुतारे खब्बे बेसीने आवूं तो लोकोशुक है रगुनाज जी मारा सिवा एकोई स्त्रीने अड़क्ता न थी मनुष्य मन्थी पन कोईने स्त्रीने स्पर्ष न करे जरूरी चे मेरामजी सिवा एकोईना चरणने स्पर्ष करो न थी स्त्री पती सिवा एकोई साधू संतनो पन चरण स्पर्ष न करे साधू संतने दूर्थी वंदन करे आज शास्त्रमा दर्शावेली मर्यादा छे बेटा तु बाल ब्रह्मचारी छो पणहूतने स्पर्श करूं तो धर्मनी मर्यादा तुटे सिता जी ये जगतने स्त्री धर्मनो आदर्श बतावे हो छे आदर्श श्त्री धर्म बतावा सिता जी प्रगट्ठेया छे पत्नी माटे पती एज परमेश्वर छे राम सरण छे पन सिता जी नी सरणता खरेकर अलोकिक छे हरियो हर लि Täर आदर्गवर लगा स्ट्री बताव मैं कि राम मैंचर मैंचर ओर लुरीरीर व्रॏप भाया बतावा सिता जी पतावा